एक बड़ी अपडेट यहां पे आ रही है कि आपका एक नवंबर से जो आपका क्लासिस चालू होने का जो यहां पे बात था उसको बढ़ा करके एक दिसंबर कर दिया गया है जी हाँ आपने सही यहां पे सुना आईए मैं आपको पूरा आर्टिकल अच्छे से समझा देता हूं कि यहां पे कहा गया इंजिरिंग कॉलेजों का नया सत्र एक दिसंबर से वही अगर आप यहां पे देखेंगे तो AICTE ने बढ़ाई UG First Year के इंजिरिंग कोर्सेस में एड 30 नवंबर तक होगा एडमीशन इसी ने जो गाइडलाइन दिया थे 31 अक्टूबर तक ठीक है वो पूरे भारत के सभी युनिवर्सिटी के लिए था लेकिन यहां पे पूरे भारत सरकार की जो टेकनिकल काउंसिल है उन्होंने अब यहां पे डेट वापस से रिवाइस करक 30 नवंबर तक इन्होंने बढ़ा दिया है और एक दिसंबर से सुरू होगा क्लासे से यहां पे उन्होंने यह भी चीजे जारी की है आईए पूरे आर्टिकल को समझ लेते हैं यहां पे लिखता है आल इंडिया काउंसिल फोर टेकनिकल एजूकेशन तो चाहाए आप इंज अकेडमिक कलेंडर चारी किया है संसोधित अकेडमिक कलेंडर के अकॉर्डिंग आपका क्या है यहां पे काउंसिल ने ए आई सी टी सी से मानेता प्राप्त यूनिवर्सिटी और इंस्टिट्यूट में यूजी फर्स्ट इयर के इंजरी कोर्सेस में अब 30 नवंबर तक यहां पे अब एक दिसंबर हो गया है तो टेकनिकल के जितने भी आप क्लासे से आपके एक दिसंबर से चालू होगी आगे यहां पे का आगे इस्टुडेंट ए आई सीटी सी के ऑफिसल वेबसाइट यहां पे आप देख सकते हैं में जा करके रिवाइस्ट कलेंडर यहां पे आप देख सकते हैं चेक कर सकते हैं यहां पे नोटिफिकेशन आया हुआ है प्रोफेसर राजीव कुमार सर का यहां पे जो की सदस सची हुआ है ठीक है मेंबर सेकेटरी है किनके AICT से भारत सरकार का यह संस्था है जो पूरे भारत में जितने भी टेकनिकल एजुकेसं से रिलेटेड इंस्टिटूट है इन सबको मानेता देने का काम यही करता है ठीक है UGC के बाद सबसे बड़ी जो संस्था है वो यह है आगे अगर हम बात करें तो पहले 20 अक्टूबर की आखरी तारिक थी इसे पहले तक AICTE से मानेता प्राप्त विस सिद्दैले और के इंजरिंग कोर्से इसमें एडमिसन ले सकते हैं इससे पहले इंजरिंग फार्मेसी आर्किटेक्चरर और अन्य पाटक्रमों में मौझूदा इस्टूडेंट्स के लिए सत्र सोलागस से सुरू होने वाला था और नए बैच के लिए नया सक्षनिक सत्र 15 सितंबर से सुर अगर आप में आपका स्वागत है मिलते हैं किसी नए वीडियो में तब तक कि आप अपना ख्याल रखें तब तक जय हिन जय भारत